हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज आपका स्वागत है मेरे सरकारी घर के सरकारी किचन में। आप सोच रहे होंगे कि आज मैं ऐसे वीडियो क्यों बना रही हूँ, तो आज मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैं अपने किचन में ही वीडियो शूट करती हूँ, केक की आइसिंग करती हूँ, सारा काम किचन में ही करती हूँ। ज़्यादा गर्मी होने पे मैं अपने रूम में ही केक की आइसिंग करती हूँ। आज मैं जो केक बनाने वाली हूँ बहुत ही स्पेशल है, बहुत ही अच्छी डिज़ाइन है इसकी, तो वीडियो को पूरा देखें। और ये आ गई मेरी बेटी, जो कि बिना केक बैटर को मिक्स किए मानेगी नहीं, तो आप देख सकते हैं कि वो केक के बैटर को मिक्स कर रही है। आप देख सकते हैं ये स्माइल, इसे मिक्स करने में बहुत ही मज़ा आता है, इसलिए जब भी मैं केक बेक करती हूँ, बनाती हूँ, तो ये मेरे आसपास ही मंडराती रहती है। मैंने यहाँ पे सिक्स इंच का केक टिन लिया है, जिसमें मैंने रिफाइंड ऑयल लगाने के बाद पार्चमेंट पेपर लगा दिया है। एक कप मैं प्रीमिक्स ले रही हूँ। यहाँ पे मैंने हाफ कप पानी डाल दिया है और इसे मिक्स कर लूँगी अच्छी तरीके से। दोस्तों ये हाफ के जी का केक है, Vanilla Cake है, लेकिन इसकी डिज़ाइन आप देखेंगे बहुत ही अलग होगी। स्क्वायर शेप में केक है, तो कस्टमर का डिमांड था स्क्वायर शेप में ही होना चाहिए। वन टीस्पून मैंने यहाँ अनफ्लेवर्ड रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। कभी भी फ्लेवर्ड रिफाइंड ऑयल नहीं यूज़ करना है, नहीं तो केक का स्वाद बदल जाता है। मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया था, मुझे लग रहा था कि कम होगा तो मैंने वन टीस्पून के बराबर पानी ऐड किया है। और ये देखिए मेरी बेटी अभी मिक्स कर रही है, मैंने बाउल को पकड़ के रखा है। ओटीजी में 160 डिग्री पे मैंने इसे प्रीहीट भी किया था और बेक किया था 30 मिनट के लिए। आज मैंने केक के चारों तरफ कटिंग कर दी है, जो कि बेकरी वाले करते हैं, तो उसी के कारण आप देख सकते हैं केक कितना टूट रहा है। मैंने सोचा आज बेकरी स्टाइल में केक बनाते हैं, लेकिन साइड से जब मैंने कटिंग की तो केक काफ़ी ज़्यादा टूटने लगा। दो केक मुझे बनाना ही था और तीसरे केक का भी ऑर्डर मुझे आया, तो मैंने इसे बेक किया और गर्म था ही तभी मैंने इसे कट कर दिया। और मैंने बेकरी स्टाइल में बनाने के चक्कर में साइड से भी कट कर दिया, जिसके कारण केक थोड़ा सा टूट गया, आप देख सकते हैं। मैंने इस पे क्रीम लगा दिया है और Vanilla Cake है इसलिए मैं इसमें डाल रही हूँ कंडेंस्ड मिल्क। इसे अच्छी तरीके से चारों तरफ फैला देंगे।
और ये नेक्स्ट लेयर मैंने डाल दिया है और इसको भी मैं पानी से सोक कर लूँगी और फिर क्रीम लगाऊँगी और साथ ही मैं डालूँगी कंडेंस मिल्क और एक साथ मैं इसे मिक्स करते हुए फैला लूँगी। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही साथ मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं। दोस्तों, एक्सपेरिमेंट तो थोड़ा करना ही चाहिए। आज मैंने बेकरी वाले की तरह साइड से कट किया। स्क्वायर शेप केक बनाना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है क्योंकि इसमें आप स्मूथ करने के चक्कर में आप थोड़ा सा गड़बड़ कर सकते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, जब ऑर्डर आता है तो उसे बनाना ही पड़ता है। साइड से मैंने क्रीम को लगा दिया है और इसे अच्छी तरीके से क्रम कोट करने के बाद मैं 15 से 20 मिनट तक फ्रिज में छोड़ दूंगी ताकि ये सेट हो जाए। ये देखिए, मैंने इसे क्रम कोट कर लिया है। अब मैं इसे बोर्ड पे ट्रांसफ़र करूंगी। आज एक गलती और हुई क्योंकि स्क्वायर शेप केक था और मैंने बोर्ड लिए लिया था छोटा, तो इसके कारण मुझे इस बोर्ड के बाद फिर से दूसरे बोर्ड पे इसे शिफ्ट करना पड़ा। ये राउंड शेप में हाफ के जी केक होता तो ये इस पे सेट हो जाता, लेकिन ये था स्क्वायर शेप केक और इस पे लिखना था मुझे साइड में नाम। ये देखिए, मैंने दो केक क्रम कोट करके और एक केक की फाइनल आइसिंग करके रखी है फ्रिज में और सारे केक सेट हो रहे थे। स्क्वायर शेप केक में आप ज़रूर से ज़रूर पाइपिंग बैग का यूज़ करें क्योंकि अगर आप नए हैं तो आपका स्क्वायर शेप अच्छा नहीं आएगा। तो अगर आप पाइपिंग बैग से इस तरीके से क्रीम लगाते हैं तो आपका शेप बहुत ही अच्छा आएगा। ये देखिए, मैंने चारों तरफ और ऊपर भी क्रीम लगा लिया है। अब इसे मिक्स करेंगे। अगर राउंड शेप केक रहता है तो आप आसानी से टर्न टेबल घुमाते हुए बहुत ही आसानी से इसे स्मूथ कर सकते हैं, लेकिन आपको स्क्वायर शेप में ये ध्यान रखना पड़ेगा कि ऐसे आराम आराम से साइड को एकदम से परफेक्ट तरीके से करें ताकि जो कॉर्नर है वो अच्छा दिखे। यहाँ पे मैं ओ एच पी सीट का यूज़ कर रही हूँ और इसको स्मूथ कर रही हूँ और एक्स्ट्रा क्रीम को बाहर भी निकाल रही हूँ। आप देख सकते हैं कॉर्नर कितना अच्छा बन रहा है, साइड में भी अच्छा हो रहा है और ऊपर की तरफ भी बहुत ही अच्छा कॉर्नर बन रहा है। इसकी फिनिशिंग आनी बहुत ज़रूरी है, तभी केक बहुत सुंदर लगेगा। इसलिए मैं फिर से ओ एच पी सीट से इसे स्मूथ कर रही हूँ।
ऊपर की तरफ मैं प्लेन कर रही हूँ, लेकिन आप जब भी भी ऊपर की तरफ या फाइनल आइसिंग टच दे रहे हो तो आप पैलेट नाइफ को थोड़ा सा पानी में भिंगा लें और उसके बाद उससे अगर आप इस तरीके से स्मूथ करेंगे तो बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आने वाली है आपकी भी। यहाँ पे मैं मैजिक कंपनी का जेल कलर यूज़ कर रही हूँ और इससे मैं दो बूंद इस क्रीम में डालूँगी। एक बूंद तो मैंने डाल लिया है और एक बूंद और मिक्स करूँगी। थोड़ा सा मुझे इससे डार्क चाहिए। क्रीम भी मिक्स हो चुका है। अब मैं इसे पाइपिंग बैग की सहायता से केक पे लगाने वाली हूँ, तो इसे मैं पाइपिंग बैग में डालूँगी। मैं इसे जिगजैग करके ऊपर नीचे करके लगा रही हूँ। आप अपने डिज़ाइन के हिसाब से भी लगा सकते हैं, क्योंकि केक का डिज़ाइन ही कुछ इस तरीके का मैंने सोचा था, तो उसी हिसाब से मैं इसके ऊपर ये कलर लगा रही हूँ। इसे स्मूथ भी करेंगे, बहुत ही आसानी से स्मूथ हो जाएगा। बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना है, नहीं तो ये वाइट कलर पे आ जाएगा। हल्के हाथों से इसे स्मूथ करूँगी और बीच-बीच में पैलेट नाइफ को हल्का सा पानी में डिप कर लूँगी ताकि ये भी स्मूथ हो जाए, आइसिंग अच्छी दिखे। जो भी डिज़ाइन हम बना रहे हैं उसकी फिनिशिंग अच्छी आनी चाहिए। इसके लिए आप बीच-बीच में पैलेट नाइफ को थोड़ा सा पानी में डिप कर सकते हैं। ये हो चुका है। अब मैं इस पे आगे डिज़ाइन बनाऊंगी। ये आप देख सकते हैं, मैं इस तरीके से चोटी वाला जो डिज़ाइन होता है उससे बना रही हूँ। ये मेरा वेल्टन का नोज़ल है और इसे सेट होने के लिए फ्रिज में रखूँगी दस मिनट के लिए। और ये जब सेट हो जाएगा तो मैं इस पे चॉकलेट से डिज़ाइन बनाने वाली हूँ। Chocolate glaze मैंने तैयार करके रखा है। अगर आपको उसकी रेसिपी चाहिए तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप उस तरीके से भी ग्लेज बना सकते हैं, या फिर आपने कोई केक आज बनाया है और उसका अगर ग्लेज बचा है तो भी आप यूज़ कर सकते हैं। आज मैंने जो एक ग्लेज का केक बनाया था उसी में मैंने ज़्यादा ग्लेज बना लिया था क्योंकि मुझे इस पे भी डिज़ाइन डालना था। आप पीछे देख सकते हैं मैंने ये केक और बनाया था तो उसी में मैंने Chocolate glaze थोड़ा सा ज़्यादा तैयार किया था क्योंकि मैंने सोचा था कि थोड़ा अलग डिज़ाइन डालना है तो क्यों ना इस पे भी ग्लेज का यूज़ किया जाए। हल्के हाथों से इसे फैला दूंगी, ज़्यादा तेज़ी से फैलाने पे क्रीम बाहर दिखने लगेगा, इसलिए बहुत ही हल्के हाथों का यूज़ करना है यहाँ पे। इस केक की वीडियो मेरे Shweta's Kitchen & Lifestyle पे है जो आप पीछे देख रहे हैं, और कुकिंग बेकिंग पे ये वाली वीडियो जाने वाली है। अगर आप उससे भी देखना चाहते हैं तो आप किसी भी चैनल पे आप देख सकते हैं मेरे।
उसी के रेड कलर के ग्लेज से मैंने इस पे इस तरीके से डिज़ाइन बनाया और टूथपिक की सहायता से इसको और भी खूबसूरत बना दिया है। इस तरीके का डिज़ाइन आपने स्क्वायर शेप केक में नहीं देखा होगा, जो कि मैं आपको आज बनाकर दिखा रही हूँ। आपको अगर डिज़ाइन अच्छा लगा है तो आपने लाइक अभी तक क्यों नहीं किया, ज़रूर लाइक करें और साथ ही साथ अगर डिज़ाइन पसंद आया है तो कमेंट ज़रूर करें कि आपको केक कैसा लगा है। यहाँ पे मैं गोल्डन फ्लेक्स लगा रही हूँ ताकि इस केक को रॉयल लुक दे सकूँ। ऊपर की तरफ मैं गोल्डन बॉल लगा रही हूँ, जो बड़े साइज़ का बॉल आता है उसे मैंने यहाँ पे लगा दिया है। और केक हमारा रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं फाइनल लुक इसका ऐसा आया है। तो बताइए दोस्तों कैसा लगा आपको केक। आज स्टार्टिंग में मैंने कुछ नए तरीके से वीडियो डाला है, वो कैसी लगी? अगर आपको अच्छी लगी तो मैं उस टाइप से भी वीडियो डालूंगी कि मैं कैसे केक बनाती हूँ और कैसे इसे मैं पैक करती हूँ, वो भी आप देख लीजिए।